सबसे पहले गाइस हम लोग 1397 इंटू 1397 लिख लेते हैं। उसके बाद गाइस जब भी कोई संख्या अगर दो बार गुना में है तो हम उसे स्क्वायर में लिख सकते हैं, यानी 1397 स्क्वायर। और गाइस 1397 का जो क्लोज 100 होगा वो होगा 1400। गाइस 1397 को हम लोग 14 माइनस 3 स्क्वायर लिख सकते हैं, क्योंकि 1400 से अगर 3 अगर माइनस भी कर दे तो 1397 ही स्क्वायर आएगा। Guys a minus b square का जो रूल होता है a square minus 2ab plus b square. उसी तरह गाइस हम लोग 1400 को a मान लेंगे और 3 को हम लोग b मान लेंगे, तो a minus B square हो गया। तो ये होगा इसका जो रूल होगा a square यानी 1400 स्क्वायर, उसके बाद 2a मतलब 1400 फिर से और b मतलब 3, उसके बाद प्लस और आखिरी में b square है तो b square होगा 3 का स्क्वायर। हम लोग 14 का स्क्वायर कर लेते हैं यानी 14 14 196, तो हम लोग ये लिख सकते हैं 196। उसके बाद गाइस स्क्वायर है इसीलिए 2 0 के जगह 4 0। उसके बाद गाइस हम लोग गुना कर लेते हैं 14 का, 2 का और 3 का, और आखिर में हम 2 0 बैठा देंगे, तो 14 दूनी 28 होगा। उसके बाद हम लोग 3 से गुना करेंगे तो ये होगा 84 और पीछे 2 0 बैठ जाएगा। उसके बाद 3 का जो स्क्वायर होता है यानी 3 गुना 3 यानी 9 होगा। उसके बाद गाइस हमें सबसे पहले प्लस का काम कर लेना है, उसके बाद हमें माइनस का काम करना है। गाइस प्लस करेंगे तो होगा 19600, उसके बाद और एक 0 और यहाँ पे 9 होगा। तो गाइस जैसे हम लोग माइनस करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा 196009, उससे 8400 माइनस कर देंगे, ये होगा 9, ये होगा 0, ये होगा 6 और ये होगा 1, ये होगा 5, ये होगा 9, ये होगा 1, यानी ऑप्शन नंबर गाइस ए। तो ये लिख लेते हैं 1951609, ये होगा आंसर।